सुबा खाली पेट, खालो पाँच भीगे बदाम, हैदे जान करना जाओ को है हिरान, जानने के लिए वीडियो को अंतक देखे दोस्तों बदाम खाने में मीठा और तीखा दोनों तरह का होता है आपको बता दे कि मीठा वाला बदाम खाने में इस्तमाल किया जाता है और तीखा वाला बदाम तेल बनाने में इस्तमाल किया जाता है बदाम में अधिक मात्रा में नूट्रिशन और मिनरल्स पाए जाते हैं जैसे प्रोटीन, ओमेगा 3 फैटी असीड, ओमेगा 6 फैटी असीड, बिटामिन E, केलसियम और फास्पुरस आदि ज्यादा मात्रा में होते हैं पुरकुरी और मीठे बदाम को या तो कच्छा खाया जाता है या फिर उसे किसी मीठे और स्वादिष्ट विंजन में स्वाद को बढ़ाने के लिए इस्तमाल किया जाता है बदाम ब्लड प्रेसर के मरीजों के लिए फैदे मंद होता है या फिर शरीर की नर्व और मांस्पेशियों की किया विधी को समान रूप से चलाने में मदद करता है कई सारे निट्विनिस्ट यह मानते हैं कि कच्छे बदाम के तुलना में भीगे हुए बदाम का सेवन करना ज्यदा फैदे मंद होता है क्योंकि रात भर इसके भीगने के बाद इसके छिलके में मौझूद टॉक्सिक पदार बाहर निकल जाते हैं और ज्यदा तर निट्रियंस हमें मिल जाते हैं आए इस विडियो के माध्यम से हम आपको भीगे हुए बदाम खाने के हैदों के बारे में बताते हैं दोस्तों यह पाचन बढ़ाता है जब बदाम को भीगू कर खाया जाता है तो यह असानी से पज़ जाता है और पाचन की संपुर्ण क्रिया को सुचारों रूप से चलाता है और पेट को स्वस्त रखता है पेट स्वस्त रहने पर आपके कई बिमारी ऐसे ही दूर हो जाती है प्रेगनेंसी के लिए अच्छा होता है दोस्तों गर्वती मैलाव को भेगे बदाम का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि इससे उन्हें और उनके होने वाले बच्चे को पुरा निउट्रेशन मिलता है जिसे दोनों स्वस्त रहते हैं दिमाग को स्वस्त रखता है दोस्तों डाक्टर का इहमनना है कि रोजना सुबह चार से छव बदाम का सेवन करने से आपकी मेमोरी तेज होती है और आपका सेंट्रल नर्व सिस्टम फीक से काम करता है जिसे दिमाग स्वस्त रहता है दोस्तों ये कोलेस्टरॉल को भी कम करता है बदा में मौझूद मोनोसिचुरेटेड फैटी असीट और विटामिन ए की वज़ासिया सरीर में मौझूद कोलेस्टरॉल को कम करता है और बलड में गुड कोलेस्टरॉल की मातरा को बढ़ाता है हार्ट अटेक के लिए अच्छा होता है दोस्तों भीगे बदा में मौझूद प्रोटीन, पोटेसियम और मेगनेसियम हार्ट को स्वस्त रखने के लिए जरूरी होते हैं इसके अलावा इसमें धेर सारे अंटियोक्सिदेंट गुन होने की वज़ा से या हार्ट की खतरनाग बिमारियों को भी दूर करता है ब्लड प्रेसर को नियंतित करता है भीगे बदा में ज्यादा पोटेसियम और कम मत्रा में सोडियम होने की वज़ा से यह ब्लड प्रेसर के साथ और दूसरी हार्ट से जुड़ी समस्याव को नियंतित करता है इसमें मौझूद मेगनेसियम क की वज़ा से यह ब्लड के प्रवाव को 24 रूप से नियंधित करता है वजन कम करता है दोस्तों अगर आप मोटा पे से परिशान है और अपना वजन कम करना चाहते हैं तो अपने डाइट में भीगेवे बदाम को सामिल करें ऐसा करने से आपको देर तक भूख नहीं लगती है जिससे आप अपना वजन असानी से कम कर सकते हैं कब जो को दूर करता है दोस्तों भीगेवे बदाम का सेवन करने से आप व प्रीबायोटिक गुन होता है जो इम्मून सिस्टम को मजबूत बनाने में मदद करता है प्रीबियोटिक गुन होने की वज़ा से यह आतों में मौझूद गुड बैक्टरिया के निर्मान को बढ़ाता है जिससे ऐसी कोई बिमारी नहीं होती है जिसका आफकी आतों पर पड़े तो चाकि एजिंग फूट मना जाता है वह सोब भीगेवे बदाम का सेवन करने से चेहरी पर जुर्यां नहीं पड़ती है और आपकी तोचा स्वस्त रहती है तो दोस्तों यह थी सुबह सुबह खाली पेट भीगेवे बदाम खाने के फायदे दोस्तों आपको यह जनकारी पसंद आया तो वी वीडियो को लाइक करें साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ